जय हिंद दोस्तों, आज का वीडियो देखने से पहले अगर आपने नव इंडिया न्यूज़ को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत नीचे दिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और मजबूत भारत की धमक को महसूस करें। आइए देखते हैं वीडियो।
यहाँ पे अमेरिका में आपसे भी मुलाकात हुई है और ये जो यूएस के इंडियन एम्बेसडर हैं यहाँ पे संधू साहब, वो यूएस नेवल एकेडमी विजिट करके जो उनके पुराने इंडियन डिसेंट के डिसेंट के लोग हैं उनसे राब्ते कर रहे हैं। अमेरिका के अंदर इंडिया तो बहुत करीब चला गया है और बल्कि जो नई इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी इन्होंने अनाउंस किया उसमें वो कह रहे हैं कि हम भारत को रीजनल लीडरशिप दे रहे हैं। एक तरफ इंडियन एम्बेसडर अमेरिका में इतना इंग्रेस कर रहा है और हम वहां पे इस्लामाबाद में बैठ के एंटी अमेरिका बैशिंग कर रहे हैं। आप पाकिस्तान की अमेरिकन पॉलिसी और इंडियन इन्फ्लुएंस को अमेरिका में किस तरह देखते हैं?
ये चीमा साहब, इसका कंपैरिजन बिल्कुल इसी तरह है जिस तरह आप अपने कुरैशी साहब को डॉक्टर जयशंकर के साथ कंपेयर कर लें। वो मुल्तान से आगे उनकी सोच नहीं है और डॉक्टर जयशंकर जो कि मेरा मकसद एक बहुत मंजे हुए डिप्लोमेट हैं, उनके फॉरेन विजिट जरा देख लें। और अल्टीमेटली जो आ, हमारे यहाँ पे तरनजीत संधू साहब <clears throat> जो कि इंडियन एम्बेसडर हैं यहाँ पे, मैंने यहाँ पे वाशिंगटन डीसी के डिप्लोमेटिक हलकों में मेरा बड़ा काफी अरसे से उठना बैठना है और जब भी मैंने कंपैरिजन किया, ना सिर्फ वो नेवल एकेडमी गए हैं और उन्होंने अपने इंडियन डिसेंट के नेवल ऑफिसर से मिले हैं, मैं अक्सर ये सुनता रहता हूं कि इंडियन एम्बेसी के अंदर जो इंडियन इंडियन अमेरिकन जो स्टेट डिपार्टमेंट में काम करते हैं वो जा रहे हैं, जो थिंक टैंक्स हडसन इंस्टीट्यूट हो गया, कार्नेगी मेलन हो गया, ब्रोकिंग इंस्टीट्यूट हो गए, यहाँ पे जो इंडियन अमेरिकन है उनको इंडियन एम्बेसी में बुलाया जाता है, वहां पे सफीर साहब की रेजिडेंस पे बुलाया जाता है। यहाँ बिजनेस टाइकोन है जितने, मैं मैंने कई दफा देखा है कि जब मोदी साहब आते हैं तो जो इंडियन अमेरिकन सीईओ है वो आते हैं। लेकिन ये कि हमारा जो एक सिलसिला है, वो मैं छोटी सी मिसाल देना चाहूंगा। खान साहब एक दफा आए यहाँ पे, तो खान साहब अमेरिकन जब पाकिस्तान एम्बेसी में जब बैठे, इन्होंने अपना दरबार लगाया वहां पे एम्बेसी के अंदर, तो मुझे एक सीक्रेट सर्विस वाला मेरा पुराना वाकिफ था अमेरिकन, उसने कहा यहां इस तरीके से खिलाफ वर्जी प्रोटोकॉल की की जा रही है कि हमें बगैर बगैर बताए लोगों को लाया जाता है और सिर्फ फोटो आप करते हैं, वो फोटो खिंचा के निकल जाते हैं, लेकिन हमें पता भी नहीं होता कि वो लोग कौन है। और यहां पे जब अमेरिकन प्राइम जब पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर या कोई भी डिग्नेटरी होता है, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी अमेरिकन की होती है। तो यहाँ पे मेरा हम लोग सिर्फ फोटो आता है, फोटो खिंचाना। खान साहब यहाँ पे भी आके मैं समझता हूं कि नवाज शरीफ के बारे में, उसकी जेल के बारे में यहाँ पे तफसील बयान करते रहे हैं कि उनके एयर कंडीशन बंद कर दिए जाएंगे, कि बजाय सोचते यहाँ पे अमेरिकन लोगों से मिलते, पीपल टू पीपल इंटरेक्ट करते, यहाँ के बिजनेसमैनों से मिलते, वो वो बिल्कुल पीछे से जिन जो पीटीआई के वर्कर थे और जो शौकत खानम हॉस्पिटल के डोनर्स थे, उन्हीं से मिल मिला के वापस चले गए। उन्होंने कोशिश ही नहीं की कि पाकिस्तानी अमेरिकन जो कि यहाँ पे अपनी सोसाइटी में फाल हैं, उनसे इंटरेक्ट करें। या और एक और यहाँ पे मैं कुछ चीजें मेंशन करना चाहूँगा चीमा साहब। पाकिस्तान एम्बेसी का एक प्रोग्राम होता था कि यहाँ से बच्चों को हर साल गर्मियों में एम्बेसी अरेंज करती थी कि पाकिस्तान टूर पे ले जाया जाता था। लोग पैसे खुद ही देते थे, it was funded by their own parents, लेकिन वो प्रोग्राम बंद कर दिया गया। मैंने कई दफा रिक्वेस्ट की एम्बेसडर साहब को कि यहाँ पे समर इंटर्नशिप प्रोग्राम शुरू करें, यहाँ पे सेमिनार कराएँ एम्बेसियों के अंदर, ताकि लोगों को पॉलिटिकल अवेयरनेस दी जाए अपनी पाकिस्तानी डायस्पोरा को, उन्हें बताया जाए कि how to become a political leader. लेकिन ये तब चीजें होती हैं चीमा साहब जब आपके अंदर नेशनलिज्म हो, जब आप सोचते हो कि आपने पाकिस्तान को सर्व करना है, पाकिस्तान को नेक्स्ट लेवल पर लेके जाना है। लेकिन अगर ख्वाहिश ये हो सिर्फ, मैंने आपको बताया था कि हमारा रवाज है एक कि पाक, पाकिस्तान की एम्बेसियाँ जितनी बाहर ओवरसीज हैं उनमें सिर्फ आपकी ब्यूरोक्रेसी के रिश्तेदार, अफसरों के रिश्तेदार या सियासतदानों के रिश्तेदारों को सियासी अपॉइंटमेंट्स दी जाती हैं और उनका टारगेट ये होता है कि जिस मुल्क में जाते हैं वहाँ सेटल होने की कोशिश करते हैं, अपने बच्चों को सेटल होने की ग्रीन कार्ड या उनको उनकी इमिग्रेशन के इंटरेस्ट होता है। वो जो शहजादे यहाँ पे भेजे जाते हैं वो सिफारिश पे आते हैं, वो शनाख्ती कार्ड पासपोर्ट नहीं बना सकते, फॉरेन पॉलिसी किस तरह वो लोगों को बताएँगे हम क्या है। हम तो अब शनाख्ती कार्ड से और पासपोर्ट से आगे नहीं जा पा रहे। हमारे जाके डिप्लोमेटिक मिशन ने एंगेज करना लोगों के साथ, ये तो बहुत बड़ा बहुत बड़ा एक स्टेप होगा मेरे ख्याल में, बहुत बड़ा रेवोल्यूशनरी स्टेप होगा। लेकिन मैं चीमा साहब जितना भी कहूँ ये कम है। हमें सबसे ज्यादा अशद जरूरत दो चीजों की है, नेशनलिज्म की और खौफ खुदा की। अब वो पता नहीं हमने कहाँ से इंपोर्ट करना है उसको, लेकिन अभी तक भी जो पाकिस्तान के सरकमस्टांसेस देखें तो वही चल रहे हैं। बिल्कुल जिस तरह आप देख रहे हैं आपकी पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, आप चाइना एक आप एक हाथ से आप चाइना से पैसे मांग रहे हैं, आईएमएफ के पैकेज का इंतजार कर रहे हैं, उसके बाद आप रशिया से पैसे मांग रहे हैं, उसके बाद कजाकिस्तान से पैसे मांग रहे हैं। आपने मेरे ख्याल में कंट्री तो छोड़ना ही कोई नहीं ना, मेरा 200 मुल्क है। खान साहब क्या अगले भी कुछ वजीर आजम मेरा ख्याल इनको आ, कम से कम 25-30 साल और चाहिए बारी बारी हर मुल्क से कर्जा मांगना। और <laughs> मिसाल मजे की बात यह है कि कर्जा मैंने अगले दिन बताया जो चाइना से ले रहे हो चौदह परसेंट इंटरेस्ट रेट है, वापस देने के लिए थोड़ी ले रहे हैं। और जब से खान साहब चाइना से वापस आए हैं, मेरी इंफॉर्मेशन के हिसाब से दुबई और लंदन की प्रॉपर्टियाँ जो है उनमें हिलचुल शुरू हो चुकी है, वहाँ पे प्राइसें बढ़ रही हैं घरों की।
अच्छा तारड़ साहब, एक बड़ी अहम डेवलपमेंट है कि अमेरिका चाहता है कि भारत को खित्ते में रीजनल लीडरशिप दी जाए। अच्छा, ये पाकिस्तान की आपको पता है कि एक शुरू से ये पॉलिसी रही है और हम ये कहते रहे हैं कि हम इंडिया को वो एक एक पैरिटी में देखना चाहते हैं, हम इंडिया का वो जो पुलिसमैन का रोल है खित्ते में वो बर्दाश्त नहीं करेंगे। अच्छा, अब अमेरिका ने आज जो बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन ने इंडो पैसिफिक स्ट्रैटेजी दी है, मैंने वो सारी 19 पेजेस की रिव्यू की आज, उसमें वो कहते हैं कि बुश एडमिनिस्ट्रेशन से हमने फैसला कर लिया था कि हमने खित्ते में इंडिया को रोल देना है। अच्छा, एक वो तारड़ साहब कह रहे हैं इंडिया को खित्ते में रोल देना है, दूसरा वो कह रहे हैं कि इंडिया के राइज को हमने और सपोर्ट करना है। तारड़ साहब, यहाँ पे पाकिस्तान के लिए क्या चैलेंजेस हैं? अगर इंडिया को वो खित्ते में लीडरशिप रोल देगा तो हमारे लिए तो आर्म्स रेस हो सकती है, डायरेक्ट कोई मसाइल पैदा हो सकते हैं। आप इसको कैसे देखते हैं? हम फिर कंप्लीटली चाइना के ब्लॉक में चले जाएंगे या कोई प्रोटेस्ट करेंगे? कैसे समझते हैं आप इसको?
देखिए, पाकिस्तान के अंदर कुछ अक्लमंद लोग अभी हैं, कुछ मौजूद हैं जो समझते हैं कि अमेरिका के साथ रिलेशनशिप भी होने चाहिए। अब मैं उस पर थोड़ी सी तवज्जो ये देना चाहूंगा कि आपकी अमेरिका के साथ रिलेशनशिप इतने इंपॉर्टेंट है, majority of your army officers those are educated by American war colleges. आपके सबसे ज्यादा आर्मामेंट्स जो है वो सारे अमेरिकन मेड हैं। आप उनको खत्म करना चाहेंगे, आप खत्म करेंगे, और या फिर आप ये देखें कि आपके लिए अमेरिका टेक्नोलॉजी वाइज कितना इंपॉर्टेंट है। चाइना की सारी ग्रोथ जो है वो अमेरिकन इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी थेफ्ट की बेस पे हुई हुई है। और दूसरा अमेरिकन हिस्ट्री देखें, पचास साल की उनकी हिस्ट्री है, आज तक कोई किसी एलाइज के लिए वो अपने बॉर्डर से बाहर निकल के उन्होंने जंग नहीं लड़ी। उनके उनकी आइडियोलॉजी देखें कि जो कुछ भी है इकोनॉमिक बेस है, इंटरेस्ट बेस है, उनकी कोई भी उनके कोई मॉरल्स नहीं है या अपनी कोई आइडियोलॉजी को प्रमोट करने के लिए वो बाहर नहीं निकल रहे हैं। आप ये देखें, अगर चाइना बिलीव करता है कम्युनिज्म पे तो कितने कंट्रीज को कम्युनिस्ट करने की वो ट्राई कर रहे हैं। उनके पास सिर्फ एक है, नॉर्थ कोरिया का एक लेवरेज है, उसको वो बार बार इस्तेमाल करते हैं, उससे आगे वो ग्रो ही नहीं कर पा रहे। कोई भी उनकी रिलेशनशिप देख ले, किसी बेस पर भी कुछ भी नहीं है। तो इन बेसिस पे मैं हमेशा ये शोर डालता था कि आपने आईफोन बनाने वालों को छोड़ के आईफोन की कॉपी करने वालों से दोस्ती लगा ली है। लेकिन मुझे जो उसके बाद मैंने रिजल्ट निकाला है चीमा साहब कि हमारा तरीकाकार क्या है, हमारे जिस मुल्क से पैसे मिल रहे हैं उनसे रिलेशनशिप होते हैं, जो पैसे ना दे जवाब दे दे उनसे दुश्मनी शुरू हो जाती है, क्योंकि हमारा तो डॉलर बेस पॉलिसीज है सारी की सारी। आप देख लें, अमेरिका अगर आपसे पैसे ना दे तो आप अगर वो अड्डे ना भी मांगे आप कह देते हैं डेफिनेटली not. आप उनके शैकल कहते हैं शैकल से निकल आए हैं, आप उनकी अमेरिका बैशिंग शुरू कर देते हैं हर जगह पे खड़े होके, सिर्फ वजह यह है कि अमेरिका पैसे नहीं दे रहा। तो ये एक ये अच्छी पॉलिसी नहीं है। लेकिन ये कि उसमें खैर मैं पाकिस्तान का कसूर भी नहीं है। आप अमेरिका के साथ रिलेशनशिप चाहते हैं, जियो इकोनॉमिक रिलेशनशिप कहते हैं जी हम ट्रेड शुरू करें, भाई आप क्या क्या बेचोगे यहाँ पे? या तो आपके पास कोई प्रोडक्ट हो जो बेचे आप यहाँ।
अगर आपने नव इंडिया न्यूज़ को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत नीचे दिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और मजबूत भारत की धमक को महसूस करें।